सपा नेता आजम खान को सांसत रमादेवी पर दिया गया बयान भारी पड़ रहा है सभी खरी कोटी सुना रहे हैं भाजपा नेता आफताप आडवानी का कहना है कि आजम को पागल कुद्दे के तरह मार देना चाहिए महिला सांसत की बेजजते की है सरकार वो सजा दे कि कभी कोई नेता महिला के खिलाब गलत ना बोल सके आजम का सरकाट कर संसत के दरवाजे पर लटका देना चाहिए ताकि सदन में बैठे लोगों को भी सीख मिलती रहे कि गलत नहीं बोलना है आफताप के वीडियो में असुद्दीन ओविसी को भी सोच समझ कर बोलने की सजा दी है इन जैसे कुछ लोग सदन का माहौल विकारते हैं जयाप्रदा का कहना है कि आजम खान को बत्तमीजी की आदत है चुनाओ में मुझे भी भला बुरा गहा था अब सदन में भी वही जहर फैला रहे है खुद को समझदार बताने के लिए कवीता और शायरी पढ़ते हैं लेकिन उनकी भाशा बहुत बुरी है इनकी सदन से तार रद्ध होनी चाहिए शर्मनाख है कि जनता ऐसी लोगों को चुन कर संसत भेज देती है जिने महिलाओं की इज़त करना नहीं आती इन्हें अगर भारत में रहना है तो सली का सीखना पड़ेगा